इस दुनिया में सबसे प्यारा कोई नाम है तो वह है माँ। जीव जब भगवान की गोद छोड़कर संसार में आता है तो वह अपने आप को माँ की गोद में पाता है और वह माँ को भगवान का स्वरूप समझता है। इसीलिए किसी कवि ने खूब लिखा है, उसको नहीं देखा हमने कभी और उसकी ज़रूरत क्या होगी, ऐ माँ तेरी सूरत से अलग भगवान की सूरत क्या होगी। माँ ही वास्तव में बच्चे की प्रथम गुरु है, जो बच्चे को सांसारिक शिक्षा देती है, शौचाचार, शिष्टाचार, लोकाचार सिखाती है। माँ अपना समस्त ममत्व बच्चे पर लुटाती है और उसे अच्छे संस्कार देकर चरित्रवान, शीलवान बनाती है। माँ की ममता की उपमा किसी से नहीं की जा सकती, ना किसी व्यक्ति से, ना किसी पदार्थ से, ना किसी देवी देवता से। उसकी ममता का आंचल धरती और आकाश के विस्तार से भी अधिक होता है। माँ की ममता सूरज के प्रकाश की भांति है, जो बच्चे को सन्मार्ग दिखाती है। उसमें प्यार की गर्मी तो है, परंतु सूरज जैसे झुलसाने वाली आग नहीं। माँ के आंचल की छाया चाँद की शीतलता के समान है। चंद्रमा में तो फिर भी कलंक है, परंतु माँ की ममता तो कलंक से परे है, क्योंकि उसकी ममता निस्वार्थ भावना से ओतप्रोत होती है। वह सारी सारी रात जागकर बच्चे की तीमारदार करती है। खुद गीले में सोती है, पर बच्चे को सूखे में सुलाती है। तभी तो उसे धरती जैसा सहनशील कहा गया है। जब कोई त्यौहार होता है तो सबकी छुट्टी होती है, पर माँ की कोई छुट्टी नहीं होती, बल्कि उस दिन उसे ज़्यादा काम होता है। एक माँ की नज़र में उसका बच्चा संसार का सबसे सुंदर बच्चा होता है और उसके लिए वो सारी दुनिया से लड़ जाती है। माँ सबकी जगह ले सकती है, पर माँ की जगह कोई नहीं ले सकता है।